प्रदेश ने बदहाल काम में वस्था बलवदा बाजार हिंसा और बिजली की दर बढ़ाने सहीत अनेक बुद्धों को लेकर कॉंग्रिस ने बुद्धवार को विधानसभा घिराव करने का प्रयास किया। राजी का लौ एंड ओर्डर चर्मरा रहा है सरकार का ध्यान शासन में नहीं विरोजियों को टार्गेट करने पर है। कॉंग्रिस के लोगों को परिशान करने पर है। किंद्री बजट में भी देखा गया है कि सरकार बचाने का बजट रहा है। बजट में 36 राजी को क्या मिला ये ढूनने से नहीं मिल रहा है। 2024 के इस बजट से महंगाई कम होने की आसार नहीं दिख रहे हैं। उन्हें ये भी कहा कि विरोध प्रदरशन कॉंग्रिस का काईक्रम नहीं है। जनता की आवास को मुखर करने का काईक्रम है। पर्देश कॉंग्रिस कमिटी ने आज विधान सभा का घहराव का एलान किया है। समूचे परदेश से कॉंग्रेस की कारेकरता और आम जन आज विधान सवा का घेराब करेंगे और मुख्य रूप से परदेश की सरकार ने चुनाव के समय जो बादे किये थे उनको पूरा ना करना एक बात है लेकिन जिस परकार से शासन चल रहा है जिस परकार से रोज घटनाएं घट रही है अपराद आस्मान चूराएं इस परकार की घटनाएं जो पहले कभी इस परदेश में नहीं होती थी वो हो रही है लौन ओर्डर बिल्कुल चर्मर आ रहा है और सरकार का मुझे लगता है कि ध्यान शासन करने में नहीं है उनका सिर्फ विरोधियों को टागेट करने का है कॉंग्रेस के लोगों को परिशान करने का है और अभी केंद का बजट का लाया केंद्र के बजट में यसार आउल जी ने कहा ये तो सरकार बचाओ बजट है और हमारा कोई विरोध नहीं है पिहार के लोगों से या अंध्रा के लोगों से लेकिन जिस पकार से बजट कावंटन किया गया है चतित गड़ में यहां ग्यारा सीटे हैं लोकसवा की है यहां बा सिर्फ बयान बाजी यह लोग करते हैं मंत्री मुख मंत्री पाड़ी के नेता लेकिन जो उन्होंने बहुमत लेने के लिए आश्वासन जन्ता को दिये थे महंगाई के रोजगार के शासन के लाउन ओर के गवरनेंस के वो सब दूर दूर तक पूरे होते नहीं देख रहे ह और हम लोग जब अपनी बात रखना चाहरे हैं जैसा अभी अध्यक जी ने कहा अगर लोकतंत्र में धरना करना प्रदशन करना रहलियां करना यह हमारा अधिकार है हमारा दाइत्व है एक कंस्ट्रक्टिव विपक्ष होने के नाते लोगों को आने से रोका जा रहा है करता हूं लेकिन आज का मारा जो घहराब होगा तमाम परदेश के नेता इसमें शामिल होंगे और हम सब एक जुटता से जनता की आवाज को मुखर करेंगे यह कोई का कारिका हम नहीं कर रहे हैं हम लोग हम जनता की आवाज को बुलंद करने के लिए मुख्य विपक्षिद नहीं को प् Double सब्राइन धर करें हर तरहें मायला में अप फिरण हो रही है मारकाट हो रही है अपराद हो रहे हैं मरडर हो रहा है और शासन का सिर्फ आश्वासत देने का काम थोड़ना होता है को कारवाई ठोस कारवाई करें रोगों के जहन में को विश्वास पैदा करें और प्रोजगार की बात हो फसल खरीद की बात हो हर मोच्चे पर सरकार फेल है मुझे लगता है और आप सही कह रहे हैं आम तोर पर एक दो तीन साल के बाद सरकार की अंटिंकम्बन से स्थाफित होती है लेकि इस सरकार ने रिकॉर्ड बना दिया है चुनाब जीतने के तुरंद बाद दूसरा लोगस्वा का चुनाब हुआ है लेकिन इनका जो गवर्णन स्ट्रक्चर है और मुझे लगता है कि यहां का जो शासन है वो राइपुर से नहीं चल रहा है वो दिल्ली से चल रहा है यहां पर परदेश के स्थर पर कोई निर्णे लिये नहीं जाते हैं को जवाब देते नहीं होती है तो हमारी पार्टी सदन के अंदर सदन के बाहर सक्रे रूप से और हम एक साकरात्पक विपक्ष है हम सिरफ सांकेते विरोध नहीं कर रहे हैं जो मूलबू सुविदाओं से जनता आज वंचित है उनको लेकर बात उठा रहे हैं नौजवान के बात को उठाएंगे और मैं उमीद करता हूँ कि आज के प्रदेशन के बात सरकार संग्यान लेकर उचित करना मुठाई कैसा मैं वानता हूँ